हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं जो डिस्कस करने वाली हूँ वो है कैम्फर के बेनिफिट्स। कैम्फर के वैसे तो बहुत सारे बेनिफिट हैं, लेकिन कुछ बेनिफिट्स आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगी जो कि बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हैं। चलिए पहला आपको बता देती हूँ लव लाइफ में आखिर कैम्फर जो है वो कैसे बेनिफिशियल है। तो लव लाइफ में अगर आप लोगों की लड़ाई झगड़ा होती हैं, सॉरी फ्रेंड्स, लड़ाई झगड़े होते हैं अगर आप लोगों के हस्बैंड वाइफ में, तो आप रात को सोने से पहले you know या तो कैम्फर आप बर्न कर सकते हैं अपने रूम में, या फिर आप अपने रूम में दो कैम्फर की जो टिक्कियाँ होती हैं उनको रख दीजिए, ठीक है। और जब आपको पता ही है वो हवा में डिसॉल्व हो जाती हैं आफ्टर अ वीक, then वहाँ पे फिर से आप रिप्लेस कर दीजिए, दो टिक्कियाँ फिर से रख दीजिए। तो इससे क्या होगा, आपके और आपके पार्टनर का जो रिलेशनशिप है उसमें मधुरता आएगी। चलिए, और जो क्लेश हैं वो दूर होंगे। और नेक्स्ट मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगी स्पेशली पितृदोष के लिए, या जिनको भी काल सर्प दोष की प्रॉब्लम है, तो वो रात को सोने से पहले अपने सारे घर में जो है कपूर जला के उसका धुआं पूरे घर में दें रात को सोने से पहले। उससे अच्छी नींद भी आएगी, नेगेटिविटी भी जाएगी और पितृदोष भी शांत होगा, काल सर्प दोष भी शांत होगा। बाकी जिन लोगों को काल सर्प दोष है वो मोर का पंख अपने आसपास ज़रूर रखें, स्पेशली जहां वो सोते हैं। उससे क्या होगा कि उससे भी काल सर्प दोष जो होता है वो थोड़ा आपको कम तंग करता है, प्रॉब्लम्स कम होती हैं। और पितृदोष के लिए तो बहुत ही अच्छा कैम्फर है, रात को आप जलाकर सो जाइए। स्पेशली मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी, जब भी श्राद्ध आते हैं, ठीक है ना, साल में आपको पता है एक बार श्राद्ध आते हैं, और जब वो श्राद्ध आते हैं तो कुछ लोगों के पितृ जिनके बहुत ज़्यादा रुष्ट होते हैं, तो क्या होता है कि बहुत ज़्यादा आप बीमार रहते हैं श्राद्ध के दिनों में, ठीक है। घर में मतलब काफ़ी नकारात्मक सी ऊर्जा रहती है, या तो कोई you know किसी का एक्सीडेंट हो जाता है, या फिर घर में कोई बीमार रहते हैं ज़्यादा, और what ever. तो आप बस रात को सोने से पहले अगर कैम्फर जलाएंगे तो आप किसी ना किसी हद तक जो है आपकी जो है बचाव हो जाएगा आपका, ठीक है। पर्सनली मैंने ये यूज़ किया है तरीका और काफ़ी बेनिफिशियल है, तो ये भी आप ज़रूर कीजिएगा। ये पितृदोष के लिए था। चलिए नेक्स्ट मैं इसका बेनिफिट बताती हूँ कि घर में वास्तु दोष हो, अगर आपको नहीं पता कि आपने सही डायरेक्शन में सही वॉशरूम बनाए हैं, नहीं बनाए हैं, या क्या है, किचन की डायरेक्शन सही है नहीं है, ठीक है, तो आप अपने घर के हर एक रूम में एक एक टिकिया जो है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है, कपूर की रखेंगे, और जब वो डिजोल्व हो जाएगी हवा में तो एक एक फिर से रख दीजिएगा आफ्टर अ वीक। तो इस तरीके से आप करते रहेंगे। उससे दूसरी बात, अगर घर में क्लेश बहुत ज़्यादा हो रही हैं, लड़ाइयाँ बहुत ज़्यादा हो रही हैं, तब भी आप जो है कपूर की टिकिया जो है हर प्लेस पे रखेंगे, उससे भी काफ़ी बेनिफिट होता है। तो इस तरीके से आप कुछ ये जो उपाय हैं वो यूज़ कर सकते हैं अपनी लाइफ को बेटर बनाने के लिए। और नेक्स्ट एक और ट्रिक है, अगर आप नहाने के पानी में कैम्फर ऑयल की एक बूंद डालते हैं तो वो आपके लिए you know luck लेकर आता है आपकी लाइफ में। तो ये कुछ छोटी छोटी चीज़ें थी जो मैंने आज डिस्क्लोज की हैं। Okay friends, bye bye.